हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की जॉब की अपडेट सीआईएसएफ की तरफ से ये रिक्रूटमेंट है 2022 की तरफ से कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या रहने वाला है, एज लिमिट क्या क्या रहने वाली है, कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को आप ऑल पे क्लिक कर सकते हैं, ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो। तो ये CISF रिक्रूटमेंट की बात करें यहाँ तो जो आपकी इंपॉर्टेंट डेट है वो स्टार्टिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन की बात करें यहाँ तो 21 नवंबर 2022 से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट की बात करें तो 20 दिसंबर 2022 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। इस रिक्रूटमेंट के अंदर हम कांस्टेबल ट्रेडमैन पोस्ट की से रिलेटेड इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और complete post name wise vacancy. तो चलिए डिस्कस करते हैं यहाँ पोस्ट नेम वाइज वैकेंसी में। तो यहाँ कांस्टेबल कुक के लिए मेल के लिए ट्वेंटी फोर से टू हंड्रेड फोर्टी सेवन वैकेंसी है, फीमेल के लिए ट्वेंटी सेवन है। टोटल यहाँ two hundred seventy four vacancy यहाँ अवेलेबल है कांस्टेबल कुक के लिए, जिसमें ई एक्स सर्विसमैन के लिए थर्टी वैकेंसी है। जिसमें ग्रैंड टोटल वैकेंसी की बात करें कुक के लिए तो यहाँ आपको थ्री हंड्रेड फोर वैकेंसी देखने को मिल रही है। आप यहाँ से नोटिफिकेशन से भी चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ कोबलर के लिए यहाँ आपको टोटल वैकेंसी सिक्स है, कांस्टेबल टेलर के लिए ट्वेंटी सेवन है, बार्बर के लिए वन ज़ीरो टू है, वॉशरमैन के लिए वन वन एट है, स्वीपर के लिए वन नाइन नाइन है, पेंटर के लिए वन वैकेंसी है, मासून के लिए ट्वेल्व वैकेंसी है, प्लम्बर के लिए फोर वैकेंसी है, माली के लिए थ्री वैकेंसी है, वेल्डर के लिए यहाँ आपको थ्री वैकेंसी है। टोटल अगर बात करें यहाँ तो सेवन हंड्रेड सेवेंटी नाइन वैकेंसी यहाँ अवेलेबल है, जिसमें बैकलॉग वैकेंसी को अगर इंक्लूड किया जाए तो यहाँ टोटल वैकेंसी सेवन हंड्रेड एटी सेवन यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिल रही है, जिसमें आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं कि मेल के लिए six hundred forty one vacancy total और फीमेल्स के लिए सिक्सटी नाइन यहाँ टोटल वैकेंसी है, जिसमें ई एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के लिए यहाँ टोटल सेवेंटी सेवन वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। मैं इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली चेकआउट भी कर सकते हैं। एंड इसको आपको डायरेक्ट एप्लीकेशन का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए प्रोवाइड हो जाएगा। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट इसका एप्लीकेशन फॉर्म लिंक है, अगर जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म को इजीली फिलअप कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें यहाँ तो मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट यहाँ अप्लीकेबल है वो 170 सेंटीमीटर यहाँ आपकी हाइट है, इसमें भी आपको रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है। और चेस्ट की बात करें यहाँ तो मेल कैंडिडेट के लिए 80 टू 85 सेंटीमीटर यहाँ आपको चेस्ट देखने को मिल रहा है, इसमें भी जो भी बैकवर्ड क्लासेस है उसमें आपको रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता है। और जो फीमेल कैंडिडेट की हाइट की बात करें तो यहाँ 157 है, जो भी फीमेल कैंडिडेट में रिलैक्सेशन में आते हैं उनके लिए भी यहाँ आपको छूट देखने को मिल रही है। और यहाँ फीमेल के लिए चेस्ट not applicable है। नेक्स्ट डिस्कस करें यहाँ हम एप्लीकेशन फ़ीस की, तो जो भी जनरल कैटेगरी में और ओबीसी कैटेगरी में उनके लिए यहाँ आपको हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ीस पे करना है। और जो बैकवर्ड क्लास में आते हैं S C S T female candidate उनके लिए यहाँ आपको कोई भी फीस भरने की ज़रूरत नहीं है। और जो ये फिजिकल स्टैंडर्ड है आप नोटिफिकेशन से भी कंप्लीट चेकआउट कर सकते हैं कि जिसमें रिलैक्सेशन वाले कैंडिडेट के लिए भी यहाँ आपको क्या क्या समझो फॉर एग्जांपल हाइट के लिए रिलैक्सेशन कैंडिडेट के लिए कितनी हाइट है और मेल कैंडिडेट के लिए कितनी चेस्ट लगने वाली है और हाइट कितने लगने वाली है रिलैक्सेशन के लिए, और जो रिलैक्सेशन प्रोवाइड होने वाला है वो भी इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना। एज रिलैक्सेशन की बात करें यहाँ तो एस सी एस टी के लिए यहाँ आपको फाइव ईयर की छूट मिल रही है, ओबीसी के लिए थ्री ईयर की है, ई एक्स सर्विसमैन के लिए थ्री ईयर की यहाँ आपको रिलैक्सेशन प्रोवाइड हो रहा है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें यहाँ तो जो भी कैंडिडेट टेन पास है वो यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकता है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होने वाला है, उसके बाद यहाँ आपका डॉक्यूमेंटेशन होने वाला है, नेक्स्ट उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट है, उसके बाद आपका रिटर्न एग्जामिनेशन है, उसके बाद यहाँ आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। इस तरीके से आपका ये फाइनल स्टेज रहने वाला है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म को इजीली फिलअप कर सकते हैं। और जो यहाँ आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है कांस्टेबल एंड ट्रेड tradesman पोस्ट के लिए वो ट्वेंटी वन थाउजेंड से लेकर sixty nine thousand per month के लिए यहाँ आपको सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। एंड अदर यहाँ आपको अलाउंसेस भी प्रोवाइड होते हैं गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट यहाँ एज लिमिट की बात करें तो कांस्टेबल एंड ट्रेड में ट्रेड्समैन की जो आपको मिनिमम एज लिमिट है वो एटीन एंड मैक्सिमम यहाँ आपको ट्वेंटी फाइव ईयर यहाँ आपको एज लिमिट देखने को मिल रही है। रिलैक्सेशन मैंने आपको जैसा कि स्टार्ट में डिस्कस कर दिया कि आपको इस तरीके से यहाँ आपको रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड हो रहा है। एंड अगर आपको वीडियो के अंदर फिर भी कोई भी क्वेश्चन या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं। एंड अगर आपको गवर्नमेंट जॉब से रिगार्डिंग Latest Notification की अपडेट चाहिए या ऑफ कैंपस से रिलेटेड Latest Notification की अपडेट चाहिए तो आप ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को आप ऑल पे क्लिक कर सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो। एंड जो इस रिक्रूटमेंट की लास्ट डेट रहने वाली है वो twenty December two thousand twenty two up to thirty hour से पहले आपको इस फॉर्म को एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करके यू भी आपको सबमिट करना है। इस तरीके से ये वीडियो एंड होती है।